नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी की वजह से नौ हज़ार रुपये बढ़ जाएगी कर्मचारियों की सैलरी। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि सरकार फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी कब करेगी। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए एक बार फिर गुड न्यूज है। केंद्रीय कर्मचारी की सैलरी में एक मुफ्त नौ हजार रुपये की बढ़ोतरी हो सकती है। दोस्तों, नए साल के दूसरे महीने में केंद्र सरकार बावन लाख से ज़्यादा केंद्रीय कर्मचारी के फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी कर सकती है। दोस्तों, सरकार अगले साल एक फरवरी 2023 को पेश होने वाले बजट के बाद केंद्रीय कर्मचारियों की इस डिमांड पर फैसला ले सकती है। दोस्तों, बेसिक सैलरी में फिटमेंट फैक्टर के तहत बढ़ोतरी होती है। दरअसल केंद्रीय कर्मचारी लंबे अरसे से केंद्र सरकार से फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी की मांग कर रहे हैं। केंद्रीय कर्मचारियों को फिलहाल दो दशमलव पाँच सात प्रतिशत के हिसाब से फिटमेंट फैक्टर दिया जा रहा है। इसे बढ़ाकर तीन दशमलव छः आठ गुणा किए जाने की मांग की जा रही है। फिटमेंट फैक्टर के दो दशमलव पाँच सात से बढ़ाकर तीन दशमलव छः आठ करने पर मिनिमम बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये से बढ़कर छब्बीस हज़ार रुपये हो जाएगी। अगर केंद्र सरकार इस मांग को मान लेती है तो केंद्रीय कर्मचारी की न्यूनतम सैलरी में जबरदस्त बढ़ोतरी होगी। दोस्तों, आखिरी बार साल 2016 में फिटमेंट फैक्टर को बढ़ाया गया था। उस साल सातवां वेतन आयोग भी लागू हुआ था। उस समय कर्मचारी की न्यूनतम सैलरी छह हज़ार रुपये से बढ़कर सीधी अठारह हज़ार रुपये हो गई थी, जबकि उच्चतम स्तर को नब्बे हज़ार रुपये से बढ़ाकर दो लाख पचास हज़ार रुपये कर दिया गया था। अब सरकार इस साल केंद्रीय कर्मचारी की सैलरी में फिर से बढ़ोतरी कर सकती है। दोस्तों, फिटमेंट फैक्टर केंद्र सरकार के सभी कर्मचारियों के लिए बेसिक वेतन तय करता है। एक बार अगर फिर से फिटमेंट फैक्टर में बढ़ोतरी होती है तो न्यूनतम बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये से बढ़कर सीधी छब्बीस हज़ार रुपये हो जाएगी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।